नमस्कार, स्वागत है आपका स्पेशल रिपोर्ट में। मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी केवड़िया को देश के कई हिस्सों से जोड़ने के लिए आठ ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इसके साथ PM Modi गुजरात में कई रेलवे परियोजनाओं का भी उद्घाटन किया। गुजरात के केवड़िया स्थित स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक देश के कई भागों से लोगों की आवाजाही सुगम बनाने के मकसद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आठ रेलगाड़ियों को हरी झंडी दिखाई।
रेलवे के इतिहास में संभवतः पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब एक साथ देश के अलग-अलग कोने से एक ही जगह के लिए इतनी ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई गई हो। आखिर केवड़िया जगह भी तो ऐसी है। इसकी पहचान देश को एक भारत श्रेष्ठ भारत का मंत्र देने वाले, देश का एकीकरण करने वाले सरदार पटेल की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा से, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी से है, सरदार सरोवर बांध से है। आज का ये आयोजन सही मायने में भारत को एक करती भारतीय रेल के विजन और सरदार वल्लभ भाई पटेल के मिशन दोनों को परिभाषित कर रहा है।
प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ के मुताबिक ये रेलगाड़ी केवड़िया को वाराणसी, दादर, Ahmedabad, हजरत निजामुद्दीन, रीवा, चेन्नई और प्रतापगढ़ से जोड़ेंगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से आयोजित होने वाले समारोह के दौरान प्रधानमंत्री दिभोई चंचोड़ आमन परिवर्तन, चंचोड़ केवड़िया आमन परिवर्तन, नवनिर्मित प्रतापगढ़ केवड़िया खंड के विद्युतीकरण और दभोई चंचोड़ और केवड़िया स्टेशनों की नई इमारतों का भी उद्घाटन किया।
आज केवड़िया का देश की हर दिशा में, हर दिशा से सीधी रेल कनेक्टिविटी से जुड़ना पूरे देश के लिए एक अद्भुत क्षण है। हमें गर्व से भरने वाला पल है। थोड़ी देर पहले चेन्नई के अलावा वाराणसी, रीवा, दादर और दिल्ली से केवड़िया एक्सप्रेस और Ahmedabad से जन शताब्दी एक्सप्रेस केवड़िया के लिए निकली है। इसी तरह केवड़िया और प्रतापनगर के बीच भी मेमू सेवा शुरू हुई है।
डभोई चांदोद रेल लाइन का चौड़ीकरण और चांदोद Kevadiya के बीच की नई रेल लाइन अब Kevadiya की विकास यात्रा में नया अध्याय लिखने जा रही है।
गुजरात में रेल से जुड़ी इन परियोजनाओं के उद्घाटन के मौके पर गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी और रेल मंत्री पीयूष गोयल भी मौजूद रहे। पीएमओ ने कहा है कि इस रेलवे स्टेशन के स्थानीय विशेषताओं और आधुनिक यात्री सुविधाओं से लैस किया गया है। Kevadiya देश का पहला स्टेशन है जिसे हरित इमारत होने का प्रमाण पत्र मिला है। पीएम ने कहा है कि इस परियोजनाओं से निकटवर्ती जनजातीय इलाकों में विकास कार्य को गति मिलेगी। नर्मदा नदी के तटों पर स्थित महत्वपूर्ण धार्मिक और प्राचीन तीर्थ स्थलों तक संपर्क कायम किया जा सकेगा। घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा और ये क्षेत्र के समूचे सामाजिक आर्थिक विकास के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे।
इस रेल कनेक्टिविटी का सबसे बड़ा लाभ Statue Of Unity देखने आने वाले टूरिस्टों को तो मिलेगा ही, ये कनेक्टिविटी Kevadiya के आदिवासी भाई बहनों का जीवन भी बदलने जा रही है। ये कनेक्टिविटी सुविधा के साथ-साथ रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर भी लेकर आएगी। ये रेल लाइन मां नर्मदा के तट पर बसे करनाली, पोईचा और गरुड़ेश्वर जैसे आस्था से जुड़े महत्वपूर्ण स्थानों को भी कनेक्ट करेगी।
इसके साथ साथ नए रोजगार और व्यावसायिक अवसरों के विकास में भी मदद मिलेगी। चलिए आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कि इन आठ ट्रेनों के रूट मैप क्या होंगे। क्या है इन आठ ट्रेनों का ब्यौरा। महामना एक्सप्रेस Kevadiya से वाराणसी तक साप्ताहिक चलेगी। दादर Kevadiya एक्सप्रेस दादर से Kevadiya तक प्रतिदिन चलेगी। जनशताब्दी एक्सप्रेस Ahmedabad से Kevadiya तक प्रतिदिन चलेगी। निजामुद्दीन Kevadiya संपर्क क्रांति एक्सप्रेस Kevadiya से हजरत निजामुद्दीन तक सप्ताह में दो दिन चलेगी। Kevadiya रीवा एक्सप्रेस Kevadiya से रीवा तक साप्ताहिक चलेगी। चेन्नई Kevadiya एक्सप्रेस चेन्नई से Kevadiya तक साप्ताहिक चलेगी। MEMU train Pratapnagar से Kevadiya तक प्रतिदिन चलेगी। MEMU train Kevadiya से प्रतापनगर प्रतिदिन चलेगी। फिलहाल स्पेशल रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।